अस्सलाम वालेकुम आज मैं बनाऊंगी अंडा करी। इसके लिए तीन मीडियम साइज़ की प्याज स्लाइस करके रखी हुई है, आठ से दस बादाम, दो मीडियम साइज़ के टमाटर काट के रखे हुए, चार अंडे बॉईल करके रखे हुए, एक प्याली दही, वन टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर, वन टीस्पून ज़ीरा पाउडर, हाफ़ टी स्पून कस्तूरी मेथी, हाफ़ टी स्पून गरम मसाला पाउडर, नमक अपने हिसाब से। अभी यहाँ पे हम एक कढ़ाई में तेल डालेंगे, पाँच से छः टेबल स्पून इतना तेल हम थोड़ा ज़्यादा लेंगे क्योंकि इसमें हमको प्याज को फ्राई करना है। प्याज और बादाम को हम साथ में डालेंगे और ये प्याज जो है ना मैंने हाथ से थोड़ा मोटा काटा हुआ है क्योंकि हमको इसको पीसना है ना इसके लिए। अभी इसे हम फास्ट आंच पे रख के इसे भुनने के लिए रख देंगे। यहाँ पे जो ये अंडे इसको हल्का सा हम ऊपर से कट करेंगे, ज़्यादा कट नहीं करना है। ऐसे छुरी से या फॉक की मदद से इसके अंदर हम इस तरीके से होल करेंगे ताकि इसके अंदर मसाला भी अच्छे से जाए और इसका टेस्ट अच्छा आए। यहाँ पे अलग से हम हाफ़ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर, थोड़ी सी हल्दी और नमक लगा के इसे हम मिक्स करके रख देंगे। हल्के हाथों से लगा के इसे रखना है इस तरीके से। यहाँ पे देखो मेरा प्याज भी भून के रेडी हो गया, इसका कलर चेंज हो गया है ना। अभी इसमें हम टमाटर डालेंगे और इसे भी भूनेंगे। इसे फास्ट आंच पे ही रख के भूनना है। इसमें हम थोड़ा सा नमक डालेंगे ताकि हमारा टमाटर जो है वो जल्दी से गल जाएगा। यहाँ पे टमाटर रेडी हो गया है गल के। अभी इसे हम तेल अलग करेंगे और मिक्सर के जार में डाल के इसे पीसेंगे। इसे बारीक पीसना है। इसका पेस्ट तैयार करेंगे। देखो पेस्ट इसका रेडी हो गया है। अभी वही कढ़ाई में हम वही तेल में अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे और इसका कच्चापन दूर होने तक इसे भूनेंगे। इस तरीके से हमें इसे भूनना है। इसके बाद इसमें हम ये सूखे मसाले डालेंगे और इसे भी दो से तीन मिनट तक कंटिन्यू चलाते रहेंगे। इसके बाद इसमें हम पेस्ट डालेंगे। देखो इसका कलर कितना अच्छा आया है ना माशाल्लाह। अब ये पेस्ट डालने के बाद इसमें हम दही डालेंगे और दही को भी हम अच्छे से मिक्स करेंगे। और मिक्सर के जार में जिसमें हमने मसाला पीसा है ना, उसमें हम एक कप पानी डाल के इसकी ग्रेवी में मिक्स करेंगे ताकि ग्रेवी जो है हमारी ज़्यादा हो जाएगी और थोड़ी पतली भी हो जाएंगी, बहुत गाढ़ी है ना। अभी इसे हम 10 मिनट तक पकाएंगे कम आंच पे। अंडे देखो यहाँ पे रेडी है। अभी इसे हम एक कढ़ाई में डाल के इसे फ्राई करेंगे। मैंने इसमें दो से तीन टेबल स्पून तेल लिया हुआ है और इसे इसी तरीके से हम घुमाते हुए अंडे को फ्राई करेंगे।
इस तरीके से अंडे फ्राई करेंगे। और यहाँ पे जो है मेरी ग्रेवी भी रेडी हो गई है। अब इसमें हम ये अंडे डालेंगे और ये जो तेल है ना, उसको भी हमको इसी में यूज़ करना है। अंडे आप लोग को अगर ज़्यादा लगते हैं तो आप लोग इसमें अंडे का इस्तेमाल ज़्यादा कर सकते हैं। सब मिक्स करके हम इसे 10 मिनट तक कम आँच पे पकाएंगे। इसे ढक के कम आँच पे पकाना है। देखो ग्रेवी रेडी हो गई है, कितना अच्छा कलर आया ना माशाल्लाह। और ये ग्रेवी बहुत अच्छी बनी थी, आप लोग भी ट्राई करें और मुझे कमेंट में बताना आप लोग को मेरी recipe कैसी लगी। इसे अभी हम सर्व करेंगे और धनिया से गार्निश करेंगे।
Hi friends, अगर आपको मेरे मम्मा की ये recipe acchi lagi हो तो हमारी video को like kare, share kare और हमारे channel को subscribe करें। Thanks for watching.